पपने की तरफा गली तरफा गली के अंदर हमको बीना बताए ऐसी जगा भेजा जा रहा था माहूल गाओ इसका हमने विरोध गया और अभी हमको वापस बुला गया रात में साड़े ग्यारा बजे नोटीस लगी जब पूरे लोग तरावी पढ़के सो जाते है तब रात में से जबाने एक हम को एक हमको नहीं पता आप आओ या ना आओ हम आपको ले लेंगे और जो आपके फैल घर अगर हमारे टॉटल दोसों घर है उसमें से MAY honestly in the second वाइर उसमें से सिर्फ सार्बछों को पास किया है और जितने बाकी एक 1000 घर है वह पूर्य है फैल फेल का मतलब यह है कि भाई इनको घर के बदले घर भी नहीं मिलेगा और वो फेल इसलिए है वो कोई बड़ी बात लिए किसी में करंट बिल नहीं लगाया है और किसी का कुछ डॉक्यमेंट ऐसा इसा इसके वज़े से इन्होंने इसको फेल किया है तो मेरा कहने का मतलब यह जाके आज जब मैं वार्ड ओफिसर और बड़े बड़े अधिकारियों के सामने गया और उनके सामने एकदम रो के गिर गया पैर उपर कि भाई हमारा रमजान चल रहा है हमारे लोग अलग तैयारी हुए चल रहे है आप जो भी करना चाहते है वो करिए लेकिन आप बस चा हमारे लोग अधिकाफ में हमारी गली के अंदर मस्जिद है अधिकाफ एक ऐसी चीज होए जिसमें आदमी मस्जिद के अंदर ही रहता है दस दिन तो हमारी गली के अंदर बहुत से लोग अधिकाफ में बैटे हुए कम से कम उस अधिकाफ वालों के लिए हमारे लोग सोचे कि आप सब बहराम वाले नौपड़े वाले हम जो भी लोग इस चीज को देखे रहे हैं यही चीज को देखेए कि हमको रम्सान की एद मनाने दिया जाए जब हम लोग अपने घरों को सजाने लगने जब हमारे घर को सजाने का वक्त है जब यह week टोड़ने के लिए आ रही है, तो मैं आप सभी लोगों से request करता हूँ अल्ला के वास्ते, बाइनके वास्ते हमारी उमत का साह्त दीजिये, और हमारे लिए आगे वड़कर हम बहुत परिशान है, हमारे लोगों के पास घर मी रहनीगाला है, बै आप लोगों से request करना हूँ, स कि लिएन वागे आगे आगे, मैं रिक्वेर्स करता हूँ, कि बहुत से हमारे लोग के साथ बहुत से लोग ने हमारे वेगर हूजेए, उनको घर नहीं मिलने वाला है, इसी वज़े से के उन्होंने चिटिंग के साथ अपात रिखिया है, तो मैं बोल रहा हूँ कि भाई, मैं एक ऐसा लायक हूए मैं अपना घर बना लूँगा लेकिन जो लोग बना चुके वह नहीं बना सकते हैं वह बांदरा में घर अपना उन लोगों के लिए हमारी उम्मत के लोग सामने आए हमारी मस्जिद के इतिकाफ के वालोग के लिए सामने आए आप से रिक्वेश्ट देखें इस वीडियो का वाइरल करें हमार रमजान में तूटने से बचाए असलाम उलेकुम